नमस्कार मित्रों, मैं Shivam आनंद आप सभी लोगों का webdev ट्यूटोरियल्स के इस सीरीज़ में स्वागत करता हूं।
तो गाइस पिछले वीडियो में हम लोग देखे थे लिंक कैसे ऐड करते हैं, किसी एक पेज से दूसरे पेज में जाना हो या फिर कोई website लिंक करना हो अपने website पे तो वो कैसे करते हैं। और हम लोग देखे थे HTML entities। तो इस वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे कि हम लोग ईमेल एड्रेस कैसे लिंक करते हैं। आप लोग काफ़ी सारे website पे ये देखे होंगे कि लिखा रहता है ईमेल मी, और जब आप उस पर क्लिक करते हो तो ईमेल्स खुल जाता है ईमेल करने के लिए। तो जो लोग ये वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो लोग पीछे के वीडियो देखें ये जानने के लिए कि यहाँ तक हम लोग कैसे पहुँचे। तो अभी तक हम लोग index dot H T M L में यहाँ पे थे। पिछले वीडियो में दो लिंक ऐड किए थे, एक गूगल डॉट कॉम और एक about dot H T M L जो कि अपने ही फोल्डर में था। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, about dot H T M L में एक बटन लगाएंगे, उसके अंदर एक लिंक डालेंगे जिसको क्लिक करने पे ईमेल खुलना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग एक बटन बना लेते हैं। बटन बनाने के लिए सिंपली एक बटन एलिमेंट का यूज़ करते हैं। ये एक एम्प्टी बटन बनाता है। जैसे हम लोग अगर अभी रिफ्रेश किए, about dot H T M L में गए, ये देखिए यहाँ पे एक एम्प्टी बटन है। अब यहाँ पे हम लोग एंकर एलिमेंट बनाते हैं। इसके अंदर हाइपरलिंक रेफरेंस में हम लोग पहले डालेंगे मेल टू कॉलन, उसके बाद जिस ईमेल आईडी पे आपको मेल करवाना है तो हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं example at the rate example dot com, और एक टेक्स्ट भी हम लोग को डालना होगा, तो टेक्स्ट हम लोग डाल देते हैं ईमेल अस। ये देखिए रिफ्रेश किए, यहाँ पे एक बटन आ गया ईमेल अस। इसको हम लोग क्लिक करेंगे तो हम लोग का मेल खुल जाएगा। अब एक और चीज़ हम लोग क्या देखते हैं, अगर हम लोग index dot H T M L page पे हैं, हम लोग अभी अबाउट पे क्लिक करते हैं तो ये इसी पेज में खुलता है। अगर हम लोग चाहें कि ये नेक्स्ट टैब में खुले, इस टैब में खुले, तो क्या करेंगे, सिंपली हम लोग यहाँ पे एच रेफ एट्रीब्यूट लगाएं, उसके बाद एक और एट्रीब्यूट लगाएंगे टारगेट। टारगेट का वैल्यू हम लोग अंडरस्कोर ब्लैंक डाल देंगे। रिफ्रेश करते हैं, अबाउट खोलते हैं, दूसरे पे टैब में खुलता है। ये देखिए अबाउट पे क्लिक करेंगे, दूसरे टैब में खुलेगा।
इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें आगे इस सीरीज़ के वीडियो देखते रहने के लिए।